नमस्कार फ्रेंड्स, bpsc Academy यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज का मेरा वीडियो है होने वाला फ्रेंड, वह बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है और इम्पोर्टेंट इस लहजे से भी है क्योंकि बहुत दिनों से 67वीं bpsc का जो एग्ज़ाम था वह पोस्टपोन्ड होते जा रहा था और अब फ़िलहाल bpsc ने इसकी डेट घोषणा कर दी है और यह मानकर चलिए कि इसकी जो डेट है वह 31 अप्रैल से लगभग तय है। तो हमारे पास अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा समय नहीं है और इन एक छोटे समय में हम किस प्रकार से अभी से अपनी तैयारी को करें ताकि हम निश्चित तौर पर कम से कम 115-120 नंबर हम स्कोर कर पाएँ, क्योंकि जिस प्रकार से देखा जा रहा है पिछले बार जिस प्रकार से कटअप गया 108 नंबर जनरल का कटअप गया था और इस बार जो कंपटीशन है वह भी bpsc में बहुत ज़्यादा होने वाला है और हालांकि सीटें भी बहुत बड़ी है लेकिन फिर भी आप यह मानकर चलिए कि उसी अनुसार से कुछ कटअप रहने वाला है। तो कहीं ना कहीं हमारा जो तैयारी होना चाहिए वो उसी अनुसार से होना चाहिए। और जो सबसे मैं देखता हूँ फ्रेंड कि लोग हैं वो bpsc और यूपीएससी के सिलेबस में अंतर नहीं समझते हैं। उनको लगता है कि bpsc का जिस प्रकार से वो तैयारी कर रहे हैं, जिस प्रकार से वो यूपीएससी का तैयारी कर रहे हैं, उसी प्रकार से वो bpsc के एग्जामों को भी क्वालिफाई कर लेंगे। तो ये बिल्कुल गलत है फ्रेंड। मैं कहता हूँ कि केवल आप कुछ बुकों को पढ़कर, कुछ बुकों को केवल पढ़कर और बहुत ही अगर आप अच्छे से उस सिर्फ 2-3 बुकों को अगर आप पढ़ेंगे तो आप 120 नंबर तक के स्कोर कर सकते हैं। इसका मैं वादा करता हूं आप लोगों से। बहुत ज़्यादा आप लोगों को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप पे इसको यूपीएससी से अगर आप कंपेयर करके चलेंगे, अगर आप यूपीएससी के सिलेबस की तरह अगर आप इसको पढ़ना चाहेंगे तो आप निश्चित तौर पर इसमें अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे। तो मैं आज इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ फ्रेंड कि आपको कौन से बुक पढ़ने चाहिए और किस प्रकार से अभी से आप लोग को अपना तैयारी करना चाहिए। उसके साथ ही बहुत से ऐसे दोस्त होंगे जो bpsc के लिए कोई ऑनलाइन कोचिंग खोज रहे होंगे, तो Unacademy अभी आपके लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म है फ्रेंड। बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है Unacademy और यहाँ पे लगभग लगभग अगर मैं बात करूँ तो पटना के सारे टीचर जुड़ गए हैं और तीस हाँ, मतलब एक तारीख से एक मार्च से शायद इसका प्राइस है वो अप हो जाएगा, प्राइस इसका हाइक होने वाला है। तो अगर अभी आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो ले लीजिए, अभी 3 महीने का एडिशनल सब्सक्रिप्शन भी मिल रहा है और मेरा कोड अगर आप यूज़ करिएगा KANHAIYA10 तो आपको 10% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। इसके साथ ही Unacademy अभी बिहार पुलिस के लेकर के भी क्लासेस लेकर आई है, बिहार पुलिस कांस्टेबल को लेकर के, तो वह भी आप क्लासेस को बाई कर सकते हैं। इसका फ़ी बहुत ही कम है, एक कोचिंग से भी बहुत कम इसका एक फ़ी है। तो जा करके आप चाहें तो मेरा कोड यूज करके आप बाई कर सकते हैं, नहीं तो आप खुद से बुक से भी तैयारी कर सकते हैं, जैसी आपकी मर्जी। लेकिन अगर आपको कोचिंग का गाइडलाइन चाहिए तो आप Unacademy से जुड़ सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा फ्रेंड कि bpsc में प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं। तो bpsc एक ऐसा एग्ज़ाम है जिसमें बहुत ज़्यादा मतलब डेप्थ से प्रश्न नहीं जाते हैं। अगर आप उसके प्रश्नों को खोजना चाहें तो उसका लेवल इतना मतलब कॉमन होता है कि यह प्रश्न आपको स्पीडी के बुक में भी देखने को मिल सकते हैं, लेकिन मैं यह कहूँगा कि आप स्पीडी ना पढ़ें, क्योंकि स्पीडी आपका सिर्फ प्री में हेल्प करेगा और वो चीज़ को आप लूसेंट से भी कर सकते हैं। तो सबसे जो इंपॉर्टेंट यहाँ पे बुक उभर कर आती है फ्रेंड, वह लूसेंट है। कोई भी मोटी बुक पढ़ने से बचें, जितना आवश्यक है सिर्फ आप वही पढ़ें। और यह बुक है, मैं इससे गारंटी देता हूं, अगर आपको ट्रस्ट नहीं होता है तो आप एक बार प्रीवियस ईयर पेपर को लेकर देखिए और वहां से उन प्रश्नों को खोजने कर खोजने का कोशिश कीजिए। मैं निश्चित तौर पर आप लोगों से वादा करता हूं कि वहां से आपको यहां से प्रश्न देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि लूसेंट जो है फ्रेंड वह एक नोट्स का काम करता है। सारे चीज़ इसमें कवर किया गया है, बस उसको वही चीज़ को कवर किया गया है जो इंपॉर्टेंट है। जैसे आप किसी वीडियो लेक्चर दे करके जब आप नोट्स बनाते हैं तो नोट्स में आप क्या चीज़ों को इंक्लूड करते हैं जो इंपॉर्टेंट है, तो लूसेंट भी आपका बिल्कुल वैसे ही है फ्रेंड। तो लूसेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। साथ में आपको लूसेंट का ऑब्जेक्टिव करना है। आप क्या करिए कि आप जो चैप्टर को आप लूसेंट से पढ़ते हैं, जैसे अगर आपने उसमें हड़प्पा सभ्यता पढ़ा तो हड़प्पा सभ्यता के जितने भी ऑब्जेक्टिव बन सकते हैं आप इस बुक से कर लीजिए। इतने से बुक में सारे सब्जेक्ट के प्रश्न दिए हुए हैं और बहुत ही शानदार प्रश्न दिए हुए हैं, बहुत ही अच्छे प्रश्न हैं, इसमें से आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन कई ऐसे टॉपिक हैं, कई ऐसे सब्जेक्ट हैं जिसमें bpsc में बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उसके लिए आप लूसेंट के अलावा ये घटना चक्र का पूर्वावलोकन आता है। हर एक सब्जेक्ट के लिए अलग अलग यह बुक आती है फ्रेंड। इतिहास के लिए आपका अलग आएगा, भूगोल के लिए आपको अलग आएगा, हर एक सब्जेक्ट के लिए अलग अलग आती है। तो इसमें आपको सारे सब्जेक्ट का नहीं लेना है, वही सब्जेक्ट का आप लीजिए जो bpsc में बहुत ज़्यादा संख्या में पूछे जाते हैं। जैसे भारतीय इतिहास में बहुत अच्छा प्रश्न पूछा जाता है bpsc में, उसके सिवाय से Science से बहुत अच्छे प्रश्न लेते हैं रहते हैं। लेकिन आप चाहें तो Science के लिए घटना चक्र का यूज कर सकते हैं या Science को आप घटना चक्र से स्किप भी कर सकते हैं। तो मुख्य रूप से आप चाहें तो यूज कर सकते हैं इसको History के लिए, आप चाहें तो यूज कर सकते हैं Geography के लिए, लेकिन आपको यह ध्यान देना होगा Geography के टर्म में कि कहाँ से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। इसलिए आप प्रीवियस ईयर पेपर से आप इसके सिलेबस को देख सकते हैं। और एक चीज़ और फ्रेंड, कम से कम आप दिन में एक टेस्ट जरूर लगाएं, एक ऑफलाइन सेट जरूर लगाएं, जैसे आप एडिटेरिया का लगा सकते हैं या किसी का भी डिस्ट्रिक्ट का लगा सकते हैं, जहां से भी आपको जो सेट अच्छा मिले आप वहां से एक सेट लगाइए। इससे क्या होगा फ्रेंड कि आपको यह पता चलेगा कि ट्रेंड किस प्रकार से है और प्रश्न कहाँ से पूछे जा रहे हैं और कौन-कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है। साथ में बिहार के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो है वह बिहार है। बिहार में अगर आपने इम्तियाज़ अहमद का सब्जेक्टिव पढ़ा है तो आप ऑब्जेक्टिव को पढ़ सकते हैं, और जिन्होंने इम्तियाज़ अहमद का ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव कुछ भी नहीं पढ़ा है तो बस केवल और केवल ऑब्जेक्टिव को पढ़कर जाइए। ऑप्शन सहित मैं वादा कर रहा हूं फ्रेंड, ऑप्शन सहित आपको डायरेक्ट एग्जाम में प्रश्न देखने को मिलेंगे इम्तियाज़ अहमद के ऑब्जेक्टिव से। तो बहुत ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है, पतली सी बुक आती है इम्तियाज़ अहमद की, उसको आपको रट कर जाना है एग्जाम में।
Current affair के लिए आपको स्पीडी का पढ़ना है और साथ में बिहार में जो आर्थिक सर्वेक्षण आता है, बिहार का बजट आता है, वहाँ से आपको ज़रूर से ज़रूर उसको कंप्लीट करके जाना है फ्रेंड, क्योंकि वहाँ से बिहार के Current अफेयर आपको कवर हो जाएंगे। बाकी आप स्पीडी कीजिए, लास्ट में अगर आप स्पीडी को कंप्लीट कर लिए रहेंगे तो रिवीजन के तौर पर आप किसी अगर आप बुक को लेना चाहते हैं तो आप एडुटेरिया के Current अफेयर को ले सकते हैं। तो मेरा जो इस वीडियो में मोटिव रहा, मैंने आप लोग को क्या क्या बताया। सबसे पहली जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वह यह है कि आप जितना कम से कम बुक को फॉलो करना चाहते हैं उतना कम से कम अपने बुक को रखिए। यहाँ पे जो मैंने आप लोग को बुक बताया वो केवल और केवल तीन बुक बताया है, केवल और केवल तीन बुक बताया है। बाकी एक इम्तियाज अहमद की पतली सी बुक और एक Current अफेयर जो आप करते ही रहते हैं। तो तीन बुक मेरे समझ से सफिशियंट है bpsc के लिए फ्रेंड। अगर कोई आपको बहुत ज़्यादा डरा रहा है कि bpsc ऐसा प्रश्न पूछ रहा है, ऐसा प्रश्न पूछ रहा है, तो एक बार आप प्रीवियस ईयर के पेपर को देखिए फ्रेंड। प्रीवियस ईयर में आप देखेंगे तो इसका आपको, इसका लेवल आपको पता चल जाएगा। तो बहुत ज़्यादा आपको डेप्थ में मोटी मोटी बुक नहीं पढ़ना है, लक्ष्मीकांत नहीं ऑब्जेक्ट प्री के लिए आपको पढ़ना है, स्पेक्ट्रम आपको नहीं पढ़ना है, वो सब आपका मेंस में हेल्प करेगा। प्री में ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाते हैं, सिंपल प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आपको तैयारी भी आपको इसी अनुसार से करनी है। और एक चीज़ और ध्यान देने वाली बात है फ्रेंड, अगर आप दो साल से एक साल से जो पढ़ रहे हैं उसका रिवीजन करने का अभी ही सबसे बेस्ट समय है, तो इस समय को बर्बाद न करें। जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके फ्रेंड रिवीजन पर ध्यान दीजिए, क्योंकि आपने दो साल में जो पढ़ा है उसको जब तक आप रिवाइज नहीं कर पाएंगे तब तक कुछ नहीं होगा। आपने दो साल में क्या पढ़ा यह इंपॉर्टेंट नहीं है, अभी से आप क्या पढ़ रहे हैं, कितना रिवाइज कर रहे हैं, यह इंपॉर्टेंट है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिए। और हमारे वीडियो अगर आपको अच्छे लगते हैं तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और इसी प्रकार के आगे भी हम वीडियो लाते रहेंगे फ्रेंड। तो आपको जो भी कोई डाउट होता हो Unacademy से ज़रूरी हो तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम पे भी आप हमसे बात कर सकते हैं Unacademy के अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेने में कोई दिक्कत होती है तो। और ऐसा नहीं कि आप Unacademy का लीजिए ही, खुद से भी कर सकते हैं, लेकिन जिनको टीचर का गाइडलाइन जरूरी है वह Unacademy के साथ जुड़ सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। टेक केयर, धन्यवाद, बाय बाय।